आज दिनांक 29 जुन 2024 को थानसाली मार गाडन द्वारा सगन वहान चेकिंग के जा रही थी इसी क्रम में रोहिया पार के पास वहान चेकिंग के दोरान एक बाइक तेजी से पाइप मार्केट के तरफ से आता हुआ दिखाई पड़ा जिसे इसारे से रोकने हे तो इशारा किया गया जिस पर रुका नहीं बलकि अपनी बाइक को और तेजी से भगाने लगा हर बड़ा हर्ट में बाइक फिशल के दिएवी कट के सामने गिर गई जिससे अभ्यूक्त को जब पुलिस अपने तरफ आता हुआ दिखाई परा उसने जान से मानने के नियत से पुलिस पर फाइरिंग कर दी पुलिस ने आत्मरक्षात जवावी फाइरिंग की है जिससे अभ्यूक्त को पैर में गोली लगी है उसे उप्चार है तो अस्पताल भेजा गया है उसे और भी नाम पता पूछने पर उसने अपना नाम आसीस पुत्र उमेश बताया और भी जानकारी जुटाने पर उसने बताया कि विगत 26 जून को उसने अपने एक सहयोगी के साथ मिलकर धनपत कुश्वाह नामक ब्यत्ती जो की कोल्डरिंग के ब्यापारी है उनको जान से मारनी की नियत से चाकू तता पेचकस से मारकर गंभी रूप से घायल कर दिया था उसके पास से एक अदर तमंचा 315 बोड एक जिंदा कार्थूस एक मोटर साइकल एक चाकू तता एक पेचकस बढ़ामद हुई है और भी जानकाई जुटाई जा रही है आउशक विदिक करवाई अमन में लाई जा रही है